Hello everyone, this is your educator Mansi Gupta. Welcome to Ready for Study. आज हम Class 9th की सोशल साइंस यानी कि SST की worksheet करने जा रहे हैं। आज की जो हमारी SST की worksheet है वो Geography की worksheet है। ये आपकी SST worksheet 63 है और इसकी डेट है 11 जनवरी 2022। ठीक है student, तो यहाँ पर आपको अपना नाम लिखना है, यहाँ पर आपको अपने टीचर का नाम लिखना है जो आपको SST पढ़ाते हैं। Then आपको आपकी worksheet स्टार्ट करनी है। आपको पता है भी हम क्या पढ़ रहे हैं, हम आपकी Geography की बुक का चैप्टर नंबर फोर रहे हैं, फोर पढ़ रहे हैं। चैप्टर का नाम है Climate, जलवायु। ठीक है, थोड़ा सा ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है आपका। ठीक है, ये आपके टर्म टू का काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर है, इसमें से काफ़ी क्वेश्चन बनते हैं, थोड़ा सा डिफिकल्ट भी है बट कोई बात नहीं, हम इसको समझने की पूरी पूरी कोशिश करेंगे और मैं भी अपने पूरे एफर्ट डालूंगी कि मैं आपको ईजी लैंग्वेज में इसको समझा सकूँ। ठीक है, तो देखो the hot weather season summer. आज हम बेसिकली समर सीजन की बात करेंगे, गर्मियों की। Due to the appearance northward movement of the sun, the global heat belt shift northwards as such from March to May it is hot weather season in India. देखो इंडिया में जो नॉर्थ इंडिया का रीजन होता है वहाँ पे मई, मार्च टू मई का जो पूरा सीजन होता है ना, वो क्या होता है, बहुत ही गर्मी वाला सीजन होता है। In March the highest temperature is about 38 Celsius recorded on the Deccan plateau. Deccan plateau में इस टाइम पे टेम्परेचर कितना होता है, 38 डिग्री सेल्सियस के करीब होता है। ठीक है, in April temperature in Gujarat and Madhya Pradesh are around 42 degree Celsius. In May temperature of 45 degree Celsius is common in the north western part of the country. यानी कि जो north western, north western part यानी कि आपका जो राजस्थान हो गया आपका और गुजरात हो गया, इसमें जो टेम्परेचर है ना वो क्या होता है, 45 डिग्री सेल्सियस के करीब होता है कंट्री में। ठीक है, in peninsular India temperature remain lower due to the moderation influence of the oceans. देखो जो आपके पेनिनसुला इंडिया होता है, अब आपको तो पता ही नहीं होगा पेनिनसुला इंडिया क्या होता है। तो देखो पेनिनसुला इंडिया को हिंदी में बोलते हैं प्रायद्वीपीय भारत, यानी कि एक इंडिया का वो पोर्शन जो सी लेवल से टच होता है, यानी कि सी बाउंड्री जो इंडिया के जिस पोर्शन में पड़ती हो वो आपका क्या है, पेनिनसुला रीजन हो जाता है। ठीक है, तो जो पेनिनसुला रीजन होता है ना वहाँ पे पूरे साल भर जो टेम्परेचर है वो क्या होता है, बड़ा ही मॉडरेट होता है, ना तो बहुत ज़्यादा ठंड होती है ना बहुत ज़्यादा गर्मी होती है, मतलब एक्सट्रीम टेम्परेचर कभी भी, मतलब एक्सट्रीम सीजन नहीं आता वहाँ पे। अभी भी अगर आपके जान पहचान के कोई मुंबई वगैरह में रहते होंगे, महाराष्ट्र के एरिया में, तो आप कभी उनसे पूछिएगा, वो आप वहाँ पे बताएंगे कि वो लोग फ़ैन चला के बैठे रहते हैं। क्यों? क्योंकि वो ऐसा इसलिए होता है, क्यों? क्योंकि वो लोग जो है सी, सी समुद्र लेवल से बहुत ही पास पड़ता है उनका घर। ठीक है, तो समुद्र के पास जिनका भी घर पड़ता है वहाँ पे ना एक्सट्रीम टेम्परेचर कभी भी नहीं पहुँचता है। क्यों? क्योंकि जो समुद्र का पानी है, अगर बहुत ज़्यादा गर्मी होगी तो पानी की वजह से ठंडा हो जाएगा, और अगर बहुत ज़्यादा ठंड होगी तो पानी की वजह से मतलब पानी जो है वो सूरज की अवेलेबिलिटी में गर्म भी हो जाएगा। ठीक है, तो इससे क्या होता है ना, पेनिनसुला इंडिया में टेम्परेचर मॉडरेट रहता है। Towards the end of May an elongated low, low pressure, uh, area develop in the region extended from the Thar desert in the north west to the Patna and Chota Nagpur plateau in the east and south east. ठीक है, A striking feature of the hot weather season is the loo. अब भैया आपने लू का नाम बहुत सुना होगा। कैसे सुना होगा? क्योंकि आपने देखा होगा गर्मियों के गर्मियों के टाइम पे मम्मी बोलती है बेटा पार्क मत खेलने जाओ। क्यों? क्योंकि लू चल रही है। लू मतलब गर्म हवाएँ चल रही हैं। स्कूल से आते थे, अभी तो खैर आते ही नहीं हो, स्कूल ही नहीं जाते हो आप, घर में बैठ के पढ़ रहे हो। जब आप लोग पहले स्कूल से आया करते हो गए, मतलब आते हो गए या जाते जाते हो गए, अगर आप बॉयज़ हो तो आप लोग जब जाते होगे सुबह दोपहर के टाइम पे स्कूल में, तो क्या होता होगा, बहुत ही गर्म गर्म हवा आपको मुंह पे पड़ती होगी, तो आपको गुस्सा आता होगा, आप सूरज को कोसते होगे। ठीक है, तो वो क्यों? क्योंकि लू चलती है, गर्म हवाएं चलती है। ज़्यादातर क्या होता है, ये समर में होता है। ज़्यादातर क्या मतलब समर सीजन में ही होता है ये, ऐसा सिर्फ कहाँ पर होता है, नॉर्थ और नॉर्थ वेस्ट इंडिया में होता है। Dust storm are very common during the month of May in North India. These storms bring temporary relief as they lower down the temperature and may bring light rain and cool breeze. अब देखो, रुक जाओ अभी बताते हैं। देखो, the dust storm is very common during the month of May in the North India. North India में क्या होता है, मई के मौसम में क्या होता है ना, बड़ी धूल भरी आंधी चलती है, लेकिन ये बड़ी अच्छी लगती है हमें। क्यों? क्योंकि ना टेम्परेचर जो बढ़ा हुआ टेम्परेचर होता है ना मई के टाइम पे, उसको थोड़ा कम कर देती है, तो हमारे को थोड़ा रिलीफ मिलता है। ठीक है, क्योंकि टेम्परेचर को लो कर देती है। But sometime it may the cause of sometime it may the cause of light rain and cool breeze, ठंडी हवाओं का और हल्की बारिश का भी कारण बनती है। In the West Bengal these storms are known as the Kal Baisakh. ठीक है, इसको जो है वेस्ट बंगाल यानी कि बंगाल रीजन में इसको काल बैसाख का नाम दिया जाता है। अब देखो, towards the close of summer season, जब समर सीजन एंड होने वाला होता है, क्लोज के टाइम पे होता है, तो pre monsoon shower are common specially in Kerala and Karnataka. They help in early ripening of the mangoes. अब देखो, साउथ इंडिया जो होता है उस टाइम, उसमें मानसून से पहले क्या होता है ना, थोड़ी हल्की बहुत बारिश का टाइम चल रहा होता है केरला, तमिलनाडु, कर्नाटका वगैरह में। तो ये जो है ना काफ़ी हेल्प करता है आपके आम वगैरह को पकने में, इसीलिए इसको ना मैंगो शावर भी कहते हैं। ठीक है, अब देखो आपको यहाँ पे क्वेश्चन दिए होंगे जिसके डायरेक्ट आंसर ये रहे। पहला क्वेश्चन है Define the loo. लू क्या होता है? A striking feature of the hot weather season is the loo, यानी कि गर, गर्मियों के मौसम में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फीचर होता है ये गर्म हवाओं का, इसको बोलते हैं लू। ठीक है, नेक्स्ट है how do dust storms being relief in the North India in summer. North India में समर के टाइम पे जो डस्ट स्टॉर्म चलते हैं यानी कि धूल भरी आंधियां चलती हैं, कैसे हमारे लिए बड़ी राहत देती हैं वो। तो dust storm are common during the month of May In north of India. These storms bring about temporary relief as they decrease the temperature and can cause light rain and cool breeze. But they also disrupt the electricity, uproot the trees, destroy the houses and kill the livestock. Livestock मतलब जानवरों को। देखो रिलीफ कैसे प्रोवाइड करता है, क्योंकि टेम्परेचर को कम कर देता है, ठीक है, और आपको राहत मिलती है कि अरे वाह मौसम अच्छा हो गया। लेकिन ये दो तीन दिन के लिए होता है सिर्फ, ज़्यादा नहीं होता। लेकिन कई बार क्या होता है ना, बहुत ही नुकसान भी कर देता है। मैंने आपको बताया ना कि भाई जब डस्टी स्टॉर्म चलती है तो बहुत तेज़ हवा चलती है, ठीक है, कूल ब्रीज तो होती है लेकिन बहुत तेज़ चलती है, तो उसमें ना गाँव वगैरह में बड़ा नुकसान हो जाता है, ठीक है। घर वगैरह के छतें उड़ जाती हैं, पेड़ जो है अपने जड़ से उखड़ जाते हैं, इलेक्ट्रिसिटी का जो कनेक्शन वो लोग काट देते हैं, ठीक है, एनिमल्स वगैरह जो है मर जाते हैं, हाँ, हाउसेस डिस्ट्रॉय हो जाते हैं, तो कई बार बहुत नुकसान भी कर देता है ये। ओके, नेक्स्ट है why does the temperature of peninsula India remain lower in summer. तो जो पेनिनसुला इंडिया होता है वहाँ पर टेम्परेचर जो है वो लोअर क्यों होता है समर टाइम पे, यानी कि जब गर्मियों का मौसम होता है तो वहाँ पर टेम्परेचर नॉर्मल रहता है ना, बहुत ज़्यादा ठंड होती है ना बहुत ज़्यादा गर्मी होती है, तो क्यों? In the peninsula India temperature remain lower due to the moderation influence of the ocean. समुद्र से उनकी समीपता का कारण, मतलब उनके पेनिनसुला इंडिया का जो पोर्शन होता है वो ओशंस के पास होता है ना, इसीलिए वहाँ पे टेम्परेचर मॉडरेट रहता है, ठीक है। नेक्स्ट है dash are the storm that occur in May in West Bengal. तो वेस्ट बंगाल में मई के टाइम पे आने वाला जो स्टॉर्म है, ठीक है, उसको क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं काल बैसाख, ठीक है। नेक्स्ट है mango shower are the pre monsoon shower common in Kerala and Karnataka. Mango shower कहाँ पे कॉमन है? केरला और कर्नाटका में। कई बार तमिलनाडु में भी, आपको यहाँ पे इसका ना तमिलनाडु का एग्जांपल दे सकते हैं, क्योंकि तमिलनाडु भी वहीं आसपास का एरिया पड़ जाता है, तो वहाँ पर भी मैंगो शावर देखने को मिलता है, ठीक है। तो आज का जो हमारा worksheet का worksheet की video था वो सिर्फ इतनी ही थी। आई होप आपको ये video अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये video अच्छा लगता है तो प्लीज़ इसे अपने दोस्तों के साथ share कीजिए, video को लाइक कीजिए और कमेंट करके बताना कि video कैसा लगा। और अगर आप इस चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना मत भूलना। मिलते हैं नेक्स्ट video में नेक्स्ट worksheet के साथ, तब तक के लिए thank you so much, bye bye.